Hello my all YouTube family, good afternoon. कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Cute Family में। तो चलिए शुरू करते हैं आज का blog. blog शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अपना कीमती समय mere channel par दिया। तो चलिए शुरू करते हैं आज का blog. और आज है बुधवार, अभी टाइम हो रहा है दोपहर के बज रहे हैं एक, और मैं अभी बना रही हूँ यहाँ पे लंच। तो मैं अभी नहाने गई थी, नहाकर मैं आई हूँ। नहाने जाने से पहले ही मैंने यहाँ पे दाल चढ़ा दिया था। दाल ही में मैंने डाल दिया है आलू, दो से तीन आलू डाले हैं मैंने। आज मुझे चोखा बनाना है, बहुत टाइम हो गया, खाने का मन कर रहा था, तो मैंने सोचा कि चलो आज ना चोखा ही बनाती हूँ। तो ये वाला चोखा ना खास करके हम लोग ना गर्मी में बहुत ज़्यादा खाते हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा लगता है। लेकिन यहाँ तो गर्मी उतनी कभी होती ही नहीं, तो मुझे ना अचानक से याद आया कि नहीं वो वाला चोखा खाए बहुत टाइम हो गया, तो फिर मैंने सोचा कि चलो आज वही बनाती हूँ। तो बस मैंने ना दाल डालने समय ही आलू डाल दिया है, तो बॉईल हो जाएगा आलू दाल के साथ में ही। और यहाँ पर मैं प्याज, लहसुन, अदरक सब चीज़ को ना कूट करके और काट करके तैयार कर ले रही हूँ, ताकि जब मेरा आलू उधर बॉईल हो जाए तो मैं जल्दी से चोखा बना लूँ। इसके बाद अभी मैं चावल बनाऊँगी। आज ना सिंपल सा खाना बना रही हूँ, कुछ भी मैंने सब्ज़ी वगैरह नहीं बनाया है। मुझ-, मुझे मतलब मन ही कर रहा था कि सादा सादा सा खाना बनाऊँ, तो ऐसे खाने कभी-कभी ना खाना चाहिए, बहुत ही अच्छा लगता है। और जो सिंपल खाना होता है ना वो काफ़ी अच्छा लगता है, टेस्टी भी लगता है खाने में। तो बस ना आज मैं दही और मैंने सब्जी, मतलब रात का ही सब्जी है अभी दोपहर तक, क्योंकि सुबह में मैंने ना चना बॉईल किया था तो वही हम लोग खाए थे। तो रात में बैगन आलू की मैंने सब्ज़ी बनाई थी, तो वो वाली सब्ज़ी थोड़ी सी बची हुई है अभी। और अभी का मौसम है ऐसा कि ख़राब नहीं होता है, तो वो वाली सब्ज़ी अभी हम लोग खाएंगे, इसलिए ना सब्ज़ी मैंने नहीं बनाया, चोखा बनाया है और दाल बना रही हूँ और फिर चावल बना लूँगी। दही भी है, तो बस इतना सब कुछ है खाने में आज। तो अभी मैं यहाँ पे दाल में लगा ले रही हूँ छौंका, और साथ में ना जब मैं चोखा छौंका लगाती हूँ तो कढ़ी पत्ता डालती हूँ, और ये बहुत ज़्यादा तड़कते हैं, तो कभी-कभी ना मेरे चेहरे पे छींटे भी पड़ जाती हैं, हाथ वाथ में भी पड़ जाते हैं मेरे, एक दो जगह हाथ तो जल भी गए हैं मेरे। लेकिन मुझे अच्छा लगता है कढ़ी पत्ता का जो फ्लेवर आता है ना दाल में, वो अच्छा लगता है, इसीलिए मैं डालती ही हूँ। और यहाँ तो कढ़ी पत्ता मतलब कढ़ी पत्ता का समझिए बगान है एक तरह से, पूरा जंगल ही भरा हुआ है कढ़ी पत्ते से। मेरे घर के पास बाहर में आप लोगों ने कई बार मैंने दिखाया भी है वीडियो में कि बड़ा सा कढ़ी पत्ते का जो है पेड़ है। और अभी वो जो मौसम पानी पानी जो हो रहा है ना, बहुत ज़्यादा बारिश जो हो रही है, उस वजह से काफ़ी हरा भरा हो गया है। मन करता है ना कि मैं इसको ले जाऊं अपने घर, क्योंकि हमारे यहाँ ऐसा होता है कड़ी पत्ते के लिए ना बहुत ज़्यादा ये करना पड़ता है, हम लोग ढूंढते हैं कहाँ मिलेगा, क्योंकि हमारे यहाँ हर किसी के घर में कड़ी पत्ते नहीं होते, और जिसके घर में होते हैं ना अगर वो रेलिंग के पास में हो तो आधे लोग तो रे, रेलिंग के इस पार से ही ख़त्म कर देते हैं। और हम लोग सुखा करके रखते हैं क्योंकि हमारे यहाँ मतलब पौधा नहीं है, उसका पेड़ नहीं है, इसीलिए हम लोग कहीं से लाते हैं और सुखा के रखते हैं। और हर चीज़ में तो नहीं डाल पाते, जिस चीज़ में कढ़ी पत्ते की ज़रूरत होती है वही उसी में डालते हैं। लेकिन यहाँ तो बहुत सारा है तो मैं हमेशा यूज करती ही हूँ कढ़ी पत्ता और ख़ास करके मेरे घर के पास ही है तो मुझे दूर भी नहीं जाना पड़ता। तो बस ना यहाँ मेरा खाना देखिए बन गया है, दाल चावल चोखा और सब्ज़ी है, थोड़ा सा दही है। तो अभी मैं सबसे पहले ना अपने हस्बैंड को खाना दे ले रही हूँ और रात वाला ही रोटी बचा हुआ है तीन ठो। तो मैंने सोचा था सुबह में कि मैं सब्ज़ी रोटी खा लूँ, लेकिन ना जब मैंने चना बॉयल किया, उसको फ्राई किया तो मन ही नहीं किया खाने के लिए, तो इसीलिए मैं सुबह में चना ही खा ली थी और मेरे हस्बैंड भी चना ही खाए थे, तो इसीलिए मेरा रोटी भी बच गया है। तो वही अभी मैं खाऊंगी और चावल मैंने बस अपने हस्बैंड के लिए बनाया है। तो बस पहले उनको खाना दे करके, और अभी मैं तो नहीं खाऊंगी, थोड़ा देर लगेगा मुझे खाने में क्योंकि अभी मुझे अपना वीडियो पब्लिश करना है, तो बस वो मैं कर लेती हूँ इनको खाना देने के बाद, उसके बाद मैं भी खाना खाऊंगी। तो एक बजे से मैंने अपना वीडियो जो है वो कंटिन्यू किया है, आगे देखती हूँ कंटिन्यू रह पाता है कि नहीं, क्योंकि कुहू आज थोड़ा थोड़ा सा चिड़चिड़ी सी हुई है तो वो थोड़ा सा परेशान भी कर रही है। फ़िलहाल अभी मैंने उसे खेलने के लिए छोड़ दिया है, वो रूम में है, टीवी देख रही है और खेल भी रही है अपने खिलौनों से। तो बस खाना वाना होने के बाद ना ये शाम का टाइम है और मैं वीडियो पब्लिश करने के बाद कुहू को सुलाने लगी थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जिद कर रही थी, मम्मी घूमने चलो घूमने चलो। जो उसने दो बजे से ये रट लगाया, कहीं जाके साढ़े तीन बजे के आसपास मैंने उसे सुलाया है बहुत मुश्किल से, क्योंकि वो तब से रट रही थी मम्मी चलो घूमने। तो बस इसीलिए ना मैंने उसे सुला दिया कि ताकि अभी सुला दे रही हूँ, शाम को लेके जाऊँगी घूमने, क्योंकि मैं उसको लेके चली जाती घूमने तो उसके बाद मुझे बहुत सारा काम रहता है, वीडियो ये सब का, फिर किचन ये सब साफ़ करना रहता है, तो वो सारे काम नहीं हो पाते, इसलिए मैं उसको सुला दी थी। और फिर शाम को मैं अभी उठी हूँ उसको छोड़ करके, कपड़े यहाँ पर मैं बाहर में जो डाली थी ना सूखे नहीं थे, तो वो सारे कपड़े मैं उठा करके ले आई हूँ क्योंकि मौसम ख़राब ही है, तो मैंने सोचा बारिश ना हो जाए इसीलिए मैं रख दे रही हूँ उठा करके, हालांकि सारे कपड़े गीले ही हैं अभी। तो कुहू अभी सोई हुई है, तो मैंने सोचा कि चलो अब मैं किचन साफ़ कर लेती हूँ। इधर बर्तन धोना था, दो चार ही बर्तन थे और गैस ये सब पोंछना था, तो वो सारा सब क्लीन कर ले रही हूँ। और अभी उठाऊंगी कुहू को, थोड़ा सा घुमा दूंगी, नहीं घुमाऊंगी तो फिर जब उठेगी तभी परेशान करेगी, तो फिर अगर अंधेरा होने के बाद उठेगी तो फिर मैं रात में कहाँ लेकर जाऊंगी, इसीलिए मैं जल्दी से किचन साफ़ कर ले रही हूँ। और इसके बाद मैं उसको थोड़ा देर के लिए घुमाने को लेकर जाऊंगी। और वैसे क्या हो गया है ना, जब से निक्कू चली गई है तब से ना मैं एक दिन भी नहीं निकली हूँ घूमने के लिए बच्चे को लेकर के, तो हमेशा रोज़ रोज़ ये घर में ही रह रही है, तो इस ये भी ऊब ऊब सी गई है, इसीलिए ना बार बार रटते रहती है, मम्मी चलो घूमने, निकू के पास चलो। तो बहुत मुश्किल से कहीं जाकर ये मानती है, समझाती हूँ तो। तो आज सोच रही हूँ कि थोड़ा सा टाइम निकाल करके मैं उसके साथ भी घूम लूँ, घुमा दूँ। बच्ची है, हमेशा घर में रहती है तो हाँ, जब हम फ्री रहते हैं ना और हमेशा घर में ही रहे तो हम बोर हो जाते हैं, तो वो तो छोटी सी बच्ची है। मैं अपने काम की वजह से हमेशा उसे मतलब घुमा तो नहीं पाती, लेकिन कभी कभार थोड़ा बहुत निकालूँगी, लेकर जाऊँगी शाम को। तो बस इसीलिए मैंने सोचा फटाफट से सारा काम कर लेती हूँ, उसके बाद लेकर जाऊँगी घूमने के लिए उसे। तो बस यहाँ पे मेरा गैस भी मैंने पोंछ लिया है। आज कुछ खाना में ज़्यादा बचा नहीं था, थोड़ा सा चावल बच गया था, थोड़ा सा दाल और चोखा भी थोड़ा बच ही गया था। तो बस मैंने सारे निकाल करके रख दिए हैं, शाम को मैं खा लूँगी वो सारा खाना। और ये जो आप देख रहे हैं blog मतलब वीडियो जो देख रहे हैं, ये नेक्स्ट डे का है। वो सारे काम करने के बाद मैं चली गई थी कुहू को लेकर के घूमने और जब उधर से आई मैं तो रात में ऐसा कुछ था नहीं।
और
आजकल ना दो तीन दिन पहले से ही मैंने फिर से शुरू किया है अपने हस्बैंड का जो मैं कंटिन्यू जो मैं पढ़ाई में उनको टाइम देती हूँ एक घंटा तो वो वाला फिर से शुरू किया है ना तो उस वजह से थोड़ा सा रात का जो मेरा रूटीन रहता है वो थोड़ा सा फास्ट रहता है, इसलिए ना मैंने वीडियो नहीं किया रात का। रात में मैंने बस सैंडविच बनाया था उन्हीं के लिए, वो ना शाम को मेरे लिए गुपचुप लेकर आए थे तो मैं गुपचुप खा ली थी ना तो मेरा पेट भरा भरा सा लग रहा था तो बस मैंने उनके लिए सैंडविच बना दिया था और बस वही रहा था रात का हमारा। तो बस ये नेक्स्ट डे का है और अभी सुबह का सारा काम ख़त्म करके मैं लगी हूँ यहाँ पे ब्रेकफास्ट बनाने के लिए।
और ब्रेकफास्ट।
मैं आज मैं बना रही हूँ बंद गोभी का पराठा। तो ये पराठा ना मैं इसलिए अब मतलब मुझे आज बनाना पड़ा क्योंकि मेरे हस्बैंड संडे को बाज़ार गए थे तो वहाँ तीन उन्होंने बंद गोभी उठा करके ले आए थे वो। और हर रोज़ मतलब गोभी गोभी खाओ तो मतलब सब्ज़ी क्या ही खाओ, कितना खाएगा आदमी। इसीलिए मैंने सोचा कि आज ना मैं इसका पराठा ही बना देती हूँ और इस बार ना एक बार भी हम लोगों ने नहीं पराठा खाया है, सर्दियों में भी नहीं खाया है हमने। तो ये जो है जो बंद गोभी था वो ना थोड़ा उजला उजला सा दिख रहा था और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं था मतलब बहुत ही सूखा सूखा था, हार्ड था बंद गोभी। तो बस सिंपल तरीके से आज मैं इसको बनाऊंगी, आप लोग भी इसको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बनाने में बिल्कुल भी झंझट नहीं लगती। यहाँ पर मैंने चॉपर में देखिए चॉप कर लिया, इस तरह से बारीक वाला बहुत ही अच्छे से हो जाता है। आप चाहे तो पतला पतला काट भी सकते हैं या फिर मिक्सी में इसको ग्राइंड कर सकते हैं। तो मैंने ना बहुत ही कम टाइम लगता है जब चॉपर में चॉप करने से बहुत ही ईजिली हो जाता है, इसीलिए मैंने डाल करके और सबको अच्छे से चॉप कर लिया। और बस यहाँ पे दो चार हरी मिर्च डाल दूँगी, थोड़ा सा अदरक भी डाल दूँगी मैं इसमें और थोड़े मसाले ऐड करूँगी यहाँ पर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और चाट मसाला या फिर आमचूर पाउडर, दो में से कोई एक, और हल्दी पाउडर डालूँगी। साथ में ना यहाँ पर थोड़ा सा नमक और फिर मैंने यहाँ पे डाला है अजवाइन का पाउडर। मेरे पास अजवाइन ख़त्म हो गया था, मैंने अभी इसको पाउडर बना दिया जितना था उतना, तो बस पाउडर ही मैंने डाल दिया है। और सबको डाल करके ना यहाँ मैं अच्छे से मिला रही हूँ। साथ में मैंने कस्तूरी मेथी भी डाला है, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। कोई भी पराठे में डालिए कस्तूरी मेथी बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो बस यहाँ सभी चीज़ों को डाल करके और अभी इसमें जितना ज़रूरत है आटा का, आटा वैसे ज़्यादा नहीं लगता है इसमें, तो बस मैंने सबको डाल करके और अच्छे से यहाँ पे सबको पहले मिला लेती हूँ। उसके बाद हम इसका आटा लगाएंगे। तो इसमें ना मैं एक चीज़ भूल गई थी डालना, मैंने पानी पहले डाल दिया और मुझे बाद में याद आया कि मुझे इसमें तेल भी डालना है। तो बस एक से दो चम्मच यहाँ पर आप ना रिफाइंड ऑयल डाल दीजिए या फिर घी है तो घी डाल दीजिए। इससे जो हमारे पराठे हैं ना बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। तो यहाँ मैंने डाल दिया तेल और मिला दिया है सबको डाल करके। उसके बाद बहुत ही थोड़ा-थोड़ा पानी लेकर के इसको गूँथना पड़ता है, क्योंकि इसमें नमक डालने के बाद जो है ना वो मॉइस्चर भी मतलब रिलीज़ करता है बंद गोभी, तो इसीलिए बहुत ही थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर उसको एक सख्त आटा गूँथ करके और तैयार करना पड़ता है। हालांकि मुझसे थोड़ा सा गीला हो गया था, क्योंकि मैंने क्या किया ना कि अब जब सेकेंड बार पानी ली तो थोड़ा ज़्यादा ले ली थी। तो बस ठीक है, अच्छा है, बे-, बेलने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती। मैंने बस पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पे इसको रख दिया है, तब तक इधर जो काम है वो कर लेती हूँ। तो जो भी यहाँ पर मैंने मसाले वसाले के डब्बे खोले हैं सबको रख ले रही हूँ। इस तरह से बीच-बीच में काम करने से ना समय बच बच जाता है और हमारा किचन जो है वो ज़्यादा बिखरा भी नहीं होता, तो आसानी हो जाती है काम करने में। तो बस वहाँ मेरा आटा जो है वो रेस्ट हो रहा है, तब तक मैं यहाँ पर सुबह में बर्तन जितने सारे धोई थी सारे बर्तनों को लगा ले रही हूँ, उनके जगह पे रख ले रही हूँ। फिर मैं तब बनाऊँगी उधर पराठा। और कुहू भी उठ गई है, कुहू अभी रूम में ही है, टीवी देख रही है। साथ में मैं यहाँ पे पानी भी चढ़ा दे रही हूँ, इस साइड में बॉयल हो जाएगा। अ, क्या है ना कि अ, पानी मैं रात में बॉयल करके रखती हूँ और फिर सुबह करती हूँ, दो टाइम करती हूँ। तो रात वाला पानी मैं कुहू को देती हूँ दूध बना करके, और जो पानी बचता है उसे हम दोनों लोग सुबह में पीते हैं, पानी गर्म पानी पीते हैं। तो जो बोतल में रहता है वही पानी पी लेते हैं तो ख़त्म हो जाता है। इसी वजह से सुबह में पानी गर्म करना पड़ता है। तो मैंने उधर चढ़ा दिया है पानी गर्म होने के लिए, और अब इधर हम पराठे बना ले रहे हैं। और आज थोड़ा सा मेरा जो वीडियो का जो क्वालिटी है वो थोड़ा आप लोगों को अजीब सा लगेगा, मैं वीडियो शूट करती हूँ ना तो मैं फ्रंट कैमरे से करती हूँ, क्योंकि मुझे बैक कर, बैक कैमरे से करने की ना आदत नहीं है ना, तो इस वजह से अजीब सा लगता है।
क्योंकि जब
तो फ्रंट कैमरा मुझे थोड़ा ईजी लगता है, इसलिए मैं ना फ्रंट कैमरे से ही करती हूँ। और यहाँ पे दो दो खिड़कियाँ हैं, तो बाहर से जो रोशनी आती है ना, इस तरफ की रोशनी उस तरफ ख़राब करती है, उस तरफ की रोशनी इस तरफ ख़राब करती है। तो इस वजह से मेरा जो है ना कभी-कभी वीडियो में जो है वो बहुत ज़्यादा ही अजीब सा मतलब आ जाता है। तो प्लीज़ आप लोग थोड़ा सा मैनेज करिए, कोशिश करूँगी मैं देखती हूँ कोई और उपाय हो तो इस चीज़ को हटाने का।
तो बस यहाँ पर देखिए मैं ना अपना बनाने लगी हूँ पराठा और बेलने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, बहुत ही आराम से पराठा ये ये वाला जो है वो बेला जाता है। वैसे हम लोग इसको ना भर के भी बनाते हैं, वैसे होता है ना स्टफिंग बना के और फिर उसको भर के बनाना, तो वो वाला भी बनता है, लेकिन ये वाला बहुत ही इजी है और स्वाद दोनों का सेम ही रहता है। और ये आप बहुत आराम से बेल सकते हैं, बिल्कुल भी फटता वटता नहीं है। उसमें थोड़ा सा फटने का डर रहता है, इसलिए मैं ज़्यादातर कोशिश जब भी बनाती हूँ इसी तरह से बनाती हूँ। बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है और स्वाद में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, इसीलिए मैं बस ऐसे ही बना लिया करती हूँ। और इसमें मैं जो तेल यूज़ करती हूँ वो सरसों का तेल यूज़ करती हूँ, घी या सरसों का तेल, यही दो बहुत ही अच्छा लगता है इसमें। रिफाइंड ऑयल से उतना अच्छा नहीं लगता, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो लगा सकते हैं, और अगर है तो आप सरसों का ही तेल यूज़ कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। तो बस यहाँ पर ना मीडियम टू लो फ्लेम करके मैंने यहाँ पे अपने सारे पराठे मतलब मैं बना रही हूँ। अभी मैं अपने हस्बैंड को देने जाऊँगी नाश्ता, जब मैं दो चार बना लूँगी, क्योंकि उनको जाने का टाइम हो चुका है, तो उनको दे कर के आऊँगी तो मैं बनाऊँगी जो बचे हुए हैं वो। और ये है आज का जो दिन है वो है गुरुवार, तो आज तो कुछ ज़्यादा खास काम नहीं है, आज मुझे पोछा भी नहीं लगाना है और कपड़ा भी नहीं धोना है। बाहर में ना बारिश हो रही है, आप लोगों को पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन बारिश हो रही है बाहर में। तो बस यहाँ पर मेरे पराठे बन गए थे चार ठो, तो मैं उनको देकर आती हूँ। उसके बाद बाकी जो बचे हुए पराठे हैं ना वो बनाऊँगी। और आज ना पराठा थोड़ा ज़्यादा ही हो गया था, मतलब हस्बैंड को खिलाने के बाद आठ पराठे बच गए थे। तो मैंने सोचा कि चलो सही है, मैं दोपहर में भी इसी को खा लूँगी, क्योंकि खाने में भी बहुत अच्छा लगता है, तो मैं मुझे अलग से फिर बनाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी दोपहर में अपने लिए कुछ। तो बस यहाँ पर ना आठ बना था, तो जिसमें से मैंने चार रख दिया था और चार मैंने खा लिया था। सारे पराठे यहाँ पर बन गए हैं। तो अब ना मेरी बारी आती है किचन को साफ़ करने की। किचन को मैं लगे लगे हाथ साफ़ कर ही लेती हूँ, क्योंकि सुबह में बहुत ज़्यादा फैला हुआ नहीं रहता और थोड़ा बहुत जो रहता है वो साफ़ कर लेती हूँ, तो आगे का जो काम रहता है वो भी करने में सही रहता है। उसके बाद ना किचन साफ़ करने के बाद मैं अभी यहाँ पे सारे कपड़े कल वाले हैं जो अभी डाल रही हूँ, क्योंकि धूप नहीं निकला है, बाहर में बारिश हो रही है तो अंदर ही डालना पड़ेगा। तो इसके बाद से ना मैं नाश्ता करने जाऊँगी और उम्मीद करती हूँ आज का blog आप सभी को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट blog में, तब तक के लिए बाय बाय।